हेलो जी, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Wish you all a very warm welcome to this wonderful session of BYJU'S classes. BYJU'S के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। मैं आपका अपना डॉक्टर sachin kapur एक बार फिर से आपके सामने हूं जी इस बेहतरीन माध्यम के जरिए। मेरे सभी राजा बेटा और रानी बेटियां जो इस समय हमारे साथ जुड़ चुके हैं, उन सबको वार्म वेलकम, तहे दिल से एक बार फिर से स्वागत है आपका। ये जो समय हम एक दूसरे के साथ बिताने वाले हैं अभी आज के इस सेशन में, ये आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। हर चीज इसमें खास होगी। जो क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे वो क्वेश्चंस बेहतरीन फैकल्टी मेंबर्स के द्वारा डिजाइन किए गए हैं। ये मॉक टेस्ट कंडक्ट हो चुका है ऑलरेडी। पूरे भारतवर्ष में लाखों बच्चों ने, अनबिलीवेबल, लाखों बच्चों ने ये टेस्ट दिया है अपना रैंक जानने के लिए, ऑल इंडिया लेवल पे अपना एक एनालिसिस जानने के लिए कि आपकी तैयारी कहां स्टैंड करती है। बड़ा आसान होता है घर में कमरे में बैठ करके तीन घंटों में एक पेपर स्वयं प्रैक्टिस कर लेना और उसका रिजल्ट देख करके स्वयं खुश हो लेना कि मैंने तो 720 में से 690 अंक प्राप्त कर लिए। लेकिन जब आप एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा डिजाइन किया गया एक पेपर एक बेहतरीन माध्यम के जरिए प्रैक्टिस करते हैं, जहां पे आप जैसे और लाखों बच्चे उस एग्जाम को दे रहे हैं, वहां पे पता चलता है कि हम कहां स्टैंड करते हैं। राइट? सहमत हैं आप मेरी बात से? एक्चुअली आपने जब पहली अगस्त, फर्स्ट ऑफ अगस्त 2021, जो neet exam की डेट है, दिल की धड़कनें तेज हो गई होंगी ये बात सुन करके, जब आपने एक्चुअली अपीयर होना है उस बैटलफील्ड में, उसके लिए कितनी तैयारी है आपकी, कितनी मजबूती है आपकी, वही आपको बताने का हमने प्रयास किया अपने इस मॉक टेस्ट के जरिए। ऐसे और भी मॉक टेस्ट होते रहेंगे आने वाले समय में। हमारे साथ इस माध्यम से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कीजिएगा और byju's की वेबसाइट भी रेगुलरली एक्सप्लोर करते रहिए। इस प्रकार के और भी मॉक टेस्ट आने वाले समय में आपके साथ होते रहेंगे। एक बार मैं स्क्रीन पे देखना चाहूंगा, हमारे साथ बहुत सारे बच्चे जुड़ चुके हैं। सबका फिर से एक बार तहे दिल से warm welcome. All the students must be very much excited कि हमने ये एग्जाम दिया है, जरा देखें कौन-कौन से क्वेश्चंस हमारे सही गए हैं और कहां-कहां हमने छोटी-छोटी गलतियां कर दी। कोई बात नहीं, यही तो मकसद है हमारा, ये मॉक टेस्ट के जरिए आपको ऐसी प्रैक्टिस देना, इतना मजबूत बना देना आपको कि फिर एक्चुअली जब नीट का एग्जाम होगा तो उसमें किसी भी गलती की गुंजाइश ना रहे।
केवल नीट क्वालिफाई नहीं करना है हमें, हमारा मकसद सिर्फ नीट क्वालिफाई करने का कतई नहीं है, हमारा मकसद है नीट में बेहतरीन रैंक लाने का, ताकि हम अपनी मंजिल All India Institute of Medical Sciences Delhi में बेहतरीन रैंक के साथ सीट ले सकें। गर्व से हमारा सीना चौड़ा हो, हमारे माता-पिता का, हमारे साथ जुड़े हुए हर शख्स का सम्मान मान बढ़ जाए जब आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे। चलिए, मेरा मकसद था आपको मोटिवेट करना, आपके अंदर वो चिंगारी जो है उसे भड़का देना और आपको ये एहसास दिलाना कि आप में काबिलियत है। हर शख्स में काबिलियत होती है, जरूरी होता है सही समय पे सही शिक्षक गणों का साथ मिल जाना। यही कर दिखाया है भारत के इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म ने जिसका नाम है जी बायजूस, जहां पे most disciplined dedicated faculty members आपको मिलते हैं, पूरी टीम डेडिकेटेड है। और अब हम शुरू करते हैं जी हमारे मॉक टेस्ट का डिस्कशन एनालिसिस। दो तरफा डिस्कशन होगा, आपके भी सवाल होंगे, मेरे जवाब होंगे, सवाल मेरे भी होंगे और जवाब आपके भी होंगे। चलिए जी, एक बार प्यारे प्यारे लाइक्स हो जाने चाहिए आप सभी की तरफ से। और मैं ये बता दूं, आज है मॉक टेस्ट डिस्कशन पार्ट 1, कल होगा पार्ट 2। सारे के सारे क्वेश्चंस एक दिन में डिस्कस कर पाना संभव नहीं है, इसलिए हमने दो सेशंस में रखा है इसे। और उसके बाद फिजिक्स का भी डिस्कशन होगा, केमिस्ट्री का भी होगा, सभी सब्जेक्ट्स का इन डेप्थ डिटेल्ड डिस्कशन। मेरे इस सेशन को सभी बच्चे अटेंड कर सकते हैं जिन्होंने ये एग्जाम दिया था या जिन्होंने किसी कारण से नहीं भी दिया, चाहे आप इलेवेंथ में हैं, चाहे आप ट्वेल्थ में हैं, चाहे आप ट्वेल्थ पास हैं, ये सेशन आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। भूपेंद्र कुमार, अरशद वारसी, ओमकार, मोहम्मद यास्मीन, प्रभु, बबीता, आरजू, सोनिया, श्वेता, पूनम वर्मा, ग्रेट जी। चलो जी, एक बार जल्दी से और ज्यादा लोगों को साथ जोड़ लें अपने। More the number of people who are attached on a common platform. कहते हैं जब कहीं भी एक ऐसी बात की चर्चा हो रही हो जहां पे एक कॉमन मकसद हो सब लोगों का, और उस जगह पे ज्यादा से ज्यादा लोग पॉजिटिव सोच वाले लाइक माइंडेड पीपल अगर जुड़ते हैं ना, तो वो जगह एनर्जी से भर जाती है, पॉजिटिव एनर्जी से। So let's spread, let's share this link to as many people as possible. देखते हैं कि आज ज्यादा से ज्यादा बच्चे भारत के कोने-कोने से हमारे इस बेहतरीन सेशन में जुड़ सकें। चलिए जी, पहला क्वेश्चन आपकी नजर, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है वो क्वेश्चन देखते ही पहचान जाएंगे और देखना वो खुशी से फूल जाएंगे, कूद जाएंगे कि भाई ये क्वेश्चन तो हमने एकदम सही किया। Let's see what the question says. साथ साथ जवाब देना है आपको, ठीक है, मैं नाम भी बोलूंगा आपका। विदाउट एनी एक्सेप्शन, बिना किसी एक्सेप्शन के क्वेश्चंस को बड़े ध्यान से पढ़ना होता है। एग्जामिनर बड़े ही बड़े ही सुलझे हुए ढंग से लैंग्वेज फ्रेम करते हैं। So the question says without any exception Which of the following sets of characters can be considered as the most defining property of living organisms? Most defining property, living world, class 11th का पहला चैप्टर और ये क्वेश्चन आपकी नजर। हाँ जी, टोनी कह रहे हैं जी बी, धनश्री ने कहा B, Sushant B, Raj Solanki, Nancy, great. Majority of the students are saying B. चलिए मैं पढ़ता हूं एक बार। बी ऑप्शन कह रही है metabolism, cellular organisation and consciousness. चलिए जी, मुबारक दे दूं मैं उन सभी बच्चों को जिन्होंने सही जवाब दिया है, एकदम ठीक जवाब है आपका। नाउ एक बार जल्दी से थोड़ी सी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो रिलेटेड है इस क्वेश्चन से वो भी डिस्कस कर लेते हैं भाई, है ना, जरूरी है। क्या पता एग्जामिनर नीट में इसी से क्वेश्चन बना दे। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स के? डेफिनेट शेप एंड साइज होता है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन शो करते हैं, ग्रो करते हैं, डेवलप होते हैं। Metabolism very very important. Metabolism का मतलब होता है शरीर में होने वाली हजारों तरह की जो अलग-अलग रिएक्शंस हैं, sum total of various biochemical reactions in the body, metabolism. एक सिंगल सेल भी शरीर का मेटाबॉलिज्म शो करता है, चाहे वो स्पर्मेटोजोआ स्पर्म हो, sperm is the only flagellated cell in the body, right, चाहे वो सिंगल सेल ओवा हो, तो मेटाबॉलिज्म तो हर कहीं हो रहा है, राइट जी। रिप्रोड्यूस करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म, रिप्रोडक्शन कैरेक्टरिस्टिक जरूर है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, बट ये मैंडेटरी नहीं है कि किसी को लिविंग कहना तभी हो पाएगा अगर वो रिप्रोडक्शन शो करे। बहुत से जानवर ऐसे होते हैं जो स्टेराइल होते हैं। There are many human couples also who are sterile, who can not reproduce. उसका मतलब ये तो नहीं है कि वो जिंदा नहीं है, समझे आप बात, ठीक है। रिप्रोडक्शन वाली बात में थोड़ा सा ट्विस्ट है, ये ध्यान रखिएगा। होमियोस्टेसिस क्या होता है? होमियोस्टेसिस होता है जी maintenance of constant internal environment. हर जानवर ये चाहता है कि वो जिंदा रहने के लिए इंटरनल एनवायरनमेंट को मेंटेन करके रखे, चाहे वो सॉल्ट एंड वाटर का कंसंट्रेशन हो, वाटर एंड सॉल्ट लेवल हो यानी ऑस्मोरेगुलेशन, चाहे वो शरीर के तापमान को लेकर के हो यानी थर्मोरेगुलेशन, राइट। कॉन्शियसनेस है ह्यूमंस में, सेल्फ कॉन्शियसनेस है। बड़ी ही खूबसूरत बात है, ये नेचर ने, इस प्रकृति ने हमें दी है कि आप में सेल्फ कॉन्शियसनेस है, आप में एक अंदरूनी जागरूकता है, अपने अस्तित्व के होने का एहसास है आपको, राइट जी। अडेप्टेशन शो करते हैं, इवोल्यूशन, डार्विन ने कहा evolution is descent with modification. आने वाली जनरेशंस पेरेंटल जनरेशन के कंपैरिजन में बेहतर होती हैं। Living organisms repair and regeneration show करते हैं, उनका एक डेफिनेट लाइफ स्पैन होता है, एजिंग की प्रक्रिया होती है एंड अंततः मृत्यु को प्राप्त करते हैं। डेथ, मृत्यु इसेंशियल है। It brings recycling of materials, it prevents overcrowding. अगर डेथ नहीं होगी तो इस पूरे प्लेनेट पे, इस ग्रह पे शायद कदम रखने की जगह भी ना रह जाए। Is it clear? चलिए, लिविंग वर्ल्ड चैप्टर में से ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया था। एग्जामिनर ने बड़ी ही खूबसूरती से क्वेश्चन फ्रेम करा है और बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है, मुझे तो बड़ा पसंद आया जी। चलिए, ऑल माय राजा बेटा एंड रानी बेटियां, wish you all the best. Here comes the next question.
How many of the organisms, सवाल पूछा है हाउ मेनी, कितने। भाई मेरी तो आदत है क्वेश्चन को पहले अंडरलाइन कर लेना कि एग्जामिनर ने पूछा क्या है, क्वेश्चन की लैंग्वेज में तो कहीं ट्विस्ट नहीं है। How many of the organisms given below are not included? राजा बेटा नॉट इंक्लूडेड कहा है, जल्दबाजी में इंक्लूडेड मत पड़ जाना। In Whittaker's system of classification, Lubna ने कहा थ्री, अनमोल ने कहा थ्री, सी ऑप्शन कह रहे हैं बच्चे बहुत सारे, प्रांजल, निर्मल, आशीष, सर्वेश, हेमंत, तेजस्विनी, सैयद, कोमल, वाजिद, अमित, उर्मिला। ग्रेट जी। एक बार प्यारे प्यारे लाइक्स का राउंड हो जाए और ज्यादा लोगों को जोड़ लें जी, एक हजार से ज्यादा लोग जुड़े होंगे हमारे साथ तो मजा आ जाएगा, पॉजिटिव एनर्जी मिल जाएगी। ओके, साइनोबैक्टीरिया, लाइचन्स या lichens, mycoplasma, slime moulds, viroids, prions. The correct answer is three. Whittaker के द्वारा दिया गया जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन था, Protista, Monera, Fungi, Plantae, Animalia, इन पांचों किंगडम्स में इनमें से दिए गए कौन से जानवर इंक्लूडेड नहीं है? जानवर इन जनरल कह दिया, ऑर्गेनिजम्स इंक्लूडेड नहीं है। लाइकन्स, राइट जी। देन उसके बाद viroids, viruses, viroids and prions, the protein particles. बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था, hats off to the examiner, बड़ा ब्यूटीफुली डिजाइन किया गया है। ये होते हैं एक लेवल के क्वेश्चंस, है ना, एक लेवल है क्वेश्चंस का। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन विटेकर ने दिया था जी, Protista, Monera, Plantae and Fungi. So इसमें से सही उत्तर है मेरे राजा बेटा एंड रानी बेटियाँ, वर्ल्ड फेमस डॉक्टर बनना है, छोटे मोटे डॉक्टर नहीं बनना है। थ्री, तीन जो है ऑर्गेनिज्म इंक्लूडेड नहीं है। Another question, biological classification, Monera, right, bacteria, archaea are resistant to extreme conditions. चाहे वो extreme conditions related to temperature हो, चाहे वो extreme conditions related to salt concentration हो, कौन सा ऐसा विशेष तत्व पाया जाता है उनमें जो उन्हें रेजिस्टेंट बना देता है? They are resistant to extreme conditions because of the presence of. हां जी, जवाब दीजिए। ए कहा है, कुछ बच्चे सी भी कह रहे हैं। सैनिक, सार्थक, सुश्री, उर्मिला, अमित मिश्रा, अनन्या, प्रांजल, नसरीन, मोहम्मद, श्रुति, किशोर, मेरे दोनों तरफ दाएँ बाएँ बड़ी बड़ी कंप्यूटर स्क्रीन्स हैं। आपके इतनी तेजी से जो नाम फ्लैश हो रहे हैं, नैन्सी, टीना, वाजिद, मजा आ रहा है मुझे देख करके कि भारत के कोने कोने में बैठा हुआ बच्चा नीट में बेहतरीन रैंक चाहता है। Great, the answer is branched chain lipids, right? You got it right. जो बच्चे साथ साथ सिंसियरली कॉपी पेन लेके बैठे हैं ना, अपने मार्क्स भी नोट करते जाना, आपको पता चल जाएगा पूरे भारत में कहाँ स्टैंड करते हो आप। सेलुलोज, जानते हैं सेलुलोज किसका पॉलीमर है? Cellulose is a polymer of beta glucose. Higher animals can not digest cellulose on their own. हमें भी अपनी डाइट में रोजाना सेलुलोज चाहिए, परंतु हम उसे डाइजेस्ट नहीं कर सकते हैं। हालाँकि हमारी लार्ज इंटेस्टाइन में प्रेजेंट बैक्टीरिया E coli and Streptococcus faecalis negligible amount में सेलुलोज डाइजेस्ट करते हैं, लेकिन समस्या सेलुलोज के साथ ये है कि वो बीटा ग्लूकोज का पॉलीमर है और बीटा लिंकेज को तोड़ने के लिए हमारे पास एंजाइम्स नहीं है। ठीक है जी, पेप्टिडोग्लाइकन इसका आंसर नहीं है। फॉस्फोलिपिड्स आप जानते हैं, plasma membrane is bilayer of phospholipids. चलिए जी राजा बेटा, एक बार एनवेलप ऑफ आर्की बैक्टीरिया देख लेते हैं, आपके सामने है जी, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे सेल वॉल, सेल मेम्ब्रेन, और इधर देखिए जी isoprene chains, L glycerol and phosphate. हम अपने प्लेटफॉर्म पे इतनी ही खूबसूरत स्लाइड्स के जरिए आप लोगों को पढ़ाते हैं। चलिए जी आंसर मिल गया, branch chain lipids, Utkarsh, Pranjal, Malay, Uzma, Deepika, Ambuj, Sana, all my future doctors. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइम वेस्ट नहीं करूंगा बिल्कुल भी आपका। चलिए जी, which of these have indestructible cell walls, जिसे डिस्ट्रक्ट नहीं किया जा सकता? Chrysophytes, euglenoids, protozoans, slime molds. जवाब दीजिए जी, Kartik, Hemant, Mahesh. This is T Patel, great जी, Ilyas, Razman, Shivji, Keshraj, Juhi Datta, Mohammad Farhan, Mayank Bhagat. Answer is chrysophytes. पढ़े हैं ना आपने क्राइसोफाइट्स एनसीईआरटी में, वेरी इंपॉर्टेंट। चलो क्राइसोफाइटा के बारे में कुछ खूबसूरत सी बातें बताता हूं। They are the chief producers of the ocean. They are unicellular, they are colonial protists, right? Cell wall has silica, जिसके कारण, अच्छा डायएटमेशियस अर्थ याद है आपको, डायटम्स के बारे में पढ़ा है एनसीईआरटी में, राइट जी? So they are mostly non motile diatoms and desmids. कितने खूबसूरत हैं, ज्वेल्स की तरह हैं, ऐसे लगता है जैसे हीरे जवाहरात होंगे जो चमक रहे हैं। ऐसा ही हीरा आपको बनना है। आपकी चमक अपने आप बढ़ जाएगी उस दिन जिस दिन नीट का रिजल्ट आएगा और आपका बेहतरीन रैंक हुआ। जितना भी कष्ट अभी सह रहे हैं ना पढ़ने के लिए, सब भूल जाओगे आप, देख लेना उस दिन, राइट जी? Trying is always better than crying. Remember my words. So the answer to this question that which of these have indestructible cell wall is chrysophytes. Euglenoids में आता है जी Euglena. Euglena connecting link between plants and animals, flagella की मदद से मूव करता है। प्रोटोजोन शब्द का नाम जैसे ही आप सुनते हैं ये वर्ड, दिमाग में मलेरियल पैरासाइट प्लाज्मोडियम आ जाता है भाई। प्लाज्मोडियम की अलग-अलग स्पीशीज भी आपने पढ़ी हैं, Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium falciparum, right? Most dangerous species. Okay, चलो next question, match the following. मेरे तो ये फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं जब मैच द फॉलोइंग आ जाता था। कैसे? क्योंकि भैया एक दो तो हम कर लेंगे, तीसरे चौथे का अंदाजा भी लग जाता है। सो यहां मैच द फॉलोइंग करना है। ऑप्शंस अगले पेज पे आपको दी होंगी बिकॉज सेम पेज पे हम एडजस्ट नहीं कर पाए उसे। Lichens, Chlamydomonas, Volvox, Ulothrix. Column 2 में दिया गया है कि फिलामेंटस कौन कौन से हैं, कॉलोनियल कौन सा है, यूनिसेलुलर और एल्गे एंड फंजाई का एसोसिएशन। यहीं से पकड़ ली होगी आपने बात कि लाइकन्स जो हैं एल्गे और फंजाई का एसोसिएशन है।
तो ए का हो गया जी थ्री, यूलोथ्रिक्स फिलामेंटस है, डी का हो गया जी वन, सी का हो गया जी टू, वॉल्वॉक्स कॉलोनियल है, एंड बी का हो गया थ्री यानी यूनिसेलुलर। ये ऑप्शंस थे, जिन बच्चों ने एग्जाम दिया है उन्हें पता है जी, मॉक टेस्ट जिन्होंने लिया गया था, राइट। चलो देखो, सो द करेक्ट आंसर क्या है इसमें? एल्गे और फंजाई का एसोसिएशन जो है वो लाइकन्स कहलाता है, लिचन्स भी बोल देते हैं जी हम। क्लेमाइडोमोनास आपके सामने है जी, वॉल्वॉक्स आप देख पा रहे हैं, यूलोथ्रिक्स के फिलामेंट्स देख पा रहे हैं, राइट। अच्छा, ये लाइकन्स एंड माइकोराइजा भी इंपॉर्टेंट है। माइकोराइजा टर्म पता है ना आपको, ठीक है जी। फिर से क्वेश्चन दिखाया मैंने, और अब इस क्वेश्चन का सही उत्तर है A four B three C two D one. फिर से बता देता हूं, A four B three C two and D one. अच्छा बताओ, सच्चे दिल से बताना एक बार, क्वेश्चंस का लेवल कैसा लगा? I want you to tell me कि क्वेश्चंस का लेवल कैसा लगा है आपको। एक्सीलेंट है, एवरेज है, मॉडरेट है, बताइए मुझे। तीन वर्ड्स दिए मैंने, एक्सीलेंट, मॉडरेट, बिलो एवरेज। बताओ जी कैसा लगा? ब्यूटीफुल कहा निखिल ने, Harshit, Kishore, grey, standard, good questions, बहुत मुश्किल नहीं है बट बड़ा ब्यूटीफुली फ्रेम्ड है। So we all should be thankful to the entire team जिन्होंने ये पेपर डिजाइन करा है। एक इंसान की सफलता के पीछे बहुत लोगों का हाथ होता है, and we should be thankful to each and every person जो हमें हमारे मकसद तक पहुंचाने में जुटे हुए हैं, राइट जी। चलो, the main plant body of the bryophytes, याद कीजिए प्लांट किंगडम, बड़ा डर लगता है बच्चों को, कैसे याद होगा ये ब्रायोफाइटा, ये टेरिडोफाइटा, कैसे याद करेंगे हम ये सारी चीजें, ये जिम्नोस्पर्म्स, ये एंजियोस्पर्म्स, ये एल्गे, ये फंजाई, बड़े मुश्किल लगते हैं। कुछ भी मुश्किल नहीं है अगर ठान लीजिए। Options, the main plant body of the bryophyte is, is it gametophyte and haploid? Is it gametophyte and diploid? Is it sporophyte and diploid? Or is it sporo? Uh, it is, uh, sporophyte and haploid. चार ऑप्शंस। रेशमा अर्जुन, म्यूजिक लवर के नाम से भी एक आईडी है जी। Rajaswini, Dinesh, Mithilesh, Gracy, Shlok, Paulami. Yes, the answer is gametophyte and haploid. So the gametophyte of bryophytes is haploid. Haploid मतलब half the number of chromosomes, right? N से रिप्रेजेंट करते हैं। याद है, पढ़ा है ना आपने ये? This is sporophyte, this is gametophyte, independent plant body. So the answer to the given question, it is easy question. अभी तक मुझे ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं मिला जिसमें कोई beyond the scope of NCERT बात डाली हो। ब्यूटीफुली फ्रेम करी ये बातें। अच्छा, इसका मतलब ये नहीं कि एग्जाम में एनसीईआरटी से बाहर कुछ भी नहीं आएगा, आएगा, आएगा। सही शिक्षक गणों की अगर क्लासेस आप अटेंड कर रहे हैं ना, फिर आपको डरने की जरूरत नहीं है, बिकॉज उन्हें पता है कि एनसीईआरटी से बाहर किस लेवल तक जाना है, पेरीफेरी तक कहां कहां जाना है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। देखिए जी क्वेश्चन पढ़िए। जब कोई लंबा सा क्वेश्चन आए ना जिसमें बड़ी लंबी बात लिखी हो, उसे बड़े इत्मीनान से ध्यान से पढ़ना चाहिए।
What will be the number of chromosomes in prothallus, antheridium, antherozoids, spores? If, यदि, the cell of the archegonium of a fern plant has 20 chromosomes. Let me repeat, the cells of archegonium of the fern has 20 chromosomes. Examiner ने हमसे पूछना चाहा कि यदि ऐसा है तो फिर प्रोथैलस में कितने होंगे, एंथेरिडियम में कितने होंगे, एंथेरोजॉइड्स में, स्पोर्स में। एंथेरिडियम याद है जी, आर्किगोनियम याद है, male reproductive part, female reproductive part. Answer आ रहा है जी A. Majority students, Rashmi, Shilpa, Hina, Myra, Ravindra, Geetika, Samarth, Akanksha, Shlok, Uday, Mohammad, Karan, Rai ji, एकदम सही जवाब। नाउ एक बार इस स्लाइड के जरिए आप देख लीजिए, बहुत ज्यादा डिटेल में तो नहीं बता पाएंगे, समय का भी थोड़ा सा हमारे ऊपर जो है जी कंट्रोल है, पेपर डिस्कस करना है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। सो आप देख लीजिए इधर गैमेटोफाइट जो है, मैं दिखाता हूं जी आपको, गैमेटोफाइट जो है that is haploid and the number of chromosomes. Sporophytic generation diploid है, 2n है, राइट जी। ये रहे स्पोर्स, ये है जी prothallus which is the gametophyte, autotrophic and monoecious. So the correct answer to this question is 20, 20, 20, 20, right? Prothallus 20, antheridium 20, antherozoids 20 and spores 20. Is it clear जी? चलिए आगे बढ़ते हैं। Which among the following statements is are true? इनमें से कौन-कौन सी स्टेटमेंट्स जो हैं वो सही हैं? एनिमल किंगडम का ये क्वेश्चन है जी। अमन, मोहम्मद कलीम, धायरा, ब्यूटीफुल नेम धायरा, ग्रेट जी। चलिए, which of the following statement is are true? Amphibians are warm blooded animals. Amphibians जो हैं वो वार्म ब्लडेड हैं क्या? जरा सोचिए। In reptiles the toes they end in claws. Reptilia, the creeping and crawling creatures. Reptiles are poikilotherms. Poikilotherms होता है कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स। होमियोथर्म्स होता है warm blooded animals. Amphibians are found on both land and water. ये चार स्टेटमेंट्स हमें दी गई और उसके बाद एग्जामिनर ये जानना चाहते हैं कि इनमें से कौन-कौन सी स्टेटमेंट्स सही हैं। 1 2 3 सही था, 1 3 4 सही था, 2 3 4 सही था या 1 2 एंड 4। दोबारा देखते हैं। चलिए जी, बहुत से बच्चे कह रहे हैं डी फोर्थ आंसर बता रहे हैं, मतलब कि कौन-कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत है, मैं एक-एक स्टेटमेंट पढ़ के दिखा देता हूं। एम्फीबियंस आर वार्म ब्लडेड एनिमल्स, ये गलत है। Amphibians are cold blooded. Amphibia means dual mode of life, they can live in water as well as in land.
In reptiles the toes end in claws, ये बात सही है। जैसे हमारे नाखून है ना, नेल्स है, वहां पे क्लॉज होते हैं। रेप्टिलिया में क्या-क्या जानवर आते हैं? क्रोकोडाइल, एलिगेटर, घड़ियाल, caimans, turtles, tortoises, terrapins, lizards, snakes. Snakes में तो लिम्स नहीं होते हैं। रेप्टाइल्स आर पोइकिलोथर्मल, मतलब रेप्टाइल्स जो है वो कोल्ड ब्लडेड है। तो सेकंड स्टेटमेंट सही थी, थर्ड सही थी, फोर्थ सही थी, पहली स्टेटमेंट जो है वो गलत थी। तो इसका आंसर हो जाएगा कि कौन-कौन सी स्टेटमेंट्स सही हैं, that is 2, 3 and 4। Tanveer, is it clear? Gauri, एक बार लाइक्स का राउंड हो जाए जी जरा, मेरा एनर्जी लेवल डाउन नहीं होना चाहिए। आपकी तरफ से दिए गए लाइक्स तो हमारे लिए एटीपी का काम करते हैं, that is adenosine triphosphate. Enjoy कर रहे हैं ना सेशन? चलिए अगला question, how many of the following features, how many कहा गया, ध्यान दीजिएगा, हाउ मेनी, ये नहीं कहा कि इनमें से कौन कौन सा, हाउ मेनी आपको बताना है कि भाई 3 या 4 या 5 जो भी है। How many of the following features mentioned below belong to ostrich thighs? Ostrich thighs होती हैं bony fishes, right? Chondrichthyes होती हैं कार्टिलेजिनस फिशेस। इनमें से कितने फीचर्स, कितने, पहले तो देखना पड़ेगा भाई इनमें से कौन कौन से हैं, फिर उन्हें काउंट करेंगे। कितने फीचर्स बोनी फिशेस को जो है वो अप्लाई होते हैं बोनी फिशेस पे। प्रेजेंस ऑफ एयर ब्लैडर, सोचिए क्या ये फीचर अप्लाई होता है? Two chambered heart, fishes have venous heart, two chambered heart, चलो जी ये बात तो हो गई सही। प्लेकॉइड स्केल्स, क्या यहां पे प्लेकॉइड स्केल्स पाए जाते हैं या कार्टिलेजिनस में प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं? क्या यहां पे क्लास्पर्स होते हैं which are for holding the partner during copulation? क्या ये ओविपेरस हैं? क्या ये अंडे देती हैं, एग लेइंग है? क्या इनमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन है? तो छह फीचर्स में से कितने फीचर्स यहां पे अप्लाई हैं? बच्चे कह रहे हैं जी 4, ओके राइट जी। चलो देखते हैं जी क्या 4 फीचर्स हैं, मतलब ऑप्शंस थे 5 फीचर्स, 4 फीचर्स, 3 या 6। द करेक्ट आंसर अब हम देखते हैं, एयर ब्लैडर प्रेजेंट है, स्विम ब्लैडर जो होता है, okay, 2 chambered heart present है, प्लेकॉइड स्केल्स एंड क्लैस्पर्स वाली बात यहां पे लागू नहीं होगी। क्लैस्पर्स जो हैं आपने पढ़े हैं कार्टिलेजिनस फिशेस में यानी शार्क्स में, प्लेकॉइड स्केल्स जो है वो भी कॉन्ड्रिchthyes यानी कार्टिलेजिनस फिशेस में पाए जाते हैं। एनसीईआरटी में से फ्रेम किया गया क्वेश्चन बड़ी ही खूबसूरती से फ्रेम किया गया था। So the answer to the given question is 4। Is it clear? Right? All my राजा बेटा एंड रानी बेटियां, थोड़े से बच्चे और जोड़ लें साथ में, हमारा फर्ज बनता है ना घर घर तक शिक्षा का चिराग पहुंचाने का। चलिए अगर आप जल्दी से लिंक फॉरवर्ड कर सकते हैं तो कर दीजिए, ज्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना।
Next question from animal kingdom. मेरा बड़ा फेवरेट टॉपिक था अपने टाइम पे भी एनिमल किंगडम, और मुझे पढ़ाने में भी बड़ा मजा आता है। बच्चों को पता नहीं क्यों मुश्किल लगता है, भाई कैसे याद करेंगे क्लास, किंगडम, फाइलम, ये सब याद नहीं होता, फीचर्स याद नहीं होते, एनिमल्स के नाम याद नहीं होते। अरे मेरा कहना है कि सब याद होते हैं। ह्यूमन ब्रेन की एनॉर्मस एबिलिटी है, पता नहीं कितने हजारों लाखों करोड़ों टेराबाइट्स की मेमोरी स्टोर हो सकती है यहाँ पे। प्रेजेंस ऑफ कोम्ब प्लेट्स, भाई ये कोम्ब वर्ड दिमाग के सामने आते ही मुझे तो फाइलम टीनोफोरा अपने सामने आ जाता है। Presence of comb plates is a characteristic feature of Ascaris. No, Ascaris is roundworm. Ascaris belongs to Aschelminthes. Is it Planaria? Is it Planaria of Platyhelminthes? No. Is it Pleurobrachia? Answer is C. Shartak सही बात कहा है। Shami Kuresh, Yukta, Ramaiya, Sania, Tanya, Aditi, Devpriya, Fariha. Beautiful name, Fariha. It is Pleurobrachia. It is not Uralia. Uralia is jellyfish. Jellyfish का phylum, jellyfish का phylum Cnidaria. Ascaris, Aschelminthes या Nemathelminthes, Planaria, Platyhelminthes. Comb plates जो होते हैं, there are 8 rows of ciliated comb plates which help in locomotion. जो जानवर टीनोफोरा फाइलम को बिलोंग करते हैं उन्हें सी वॉलनट भी कहा जाता है, अखरोट जैसे लगते हैं। They are called sea walnuts. They are also called comb jellies. इनकी खास बात है that they show bioluminescence, light produce करते हैं। जैसे जुगनू चमकता है ऐसे ही ये भी चमकते हैं। जिन जानवरों में बायोल्यूमिनेसेंस का फिनोमिना होता है उनमें एक खास तरह का एंजाइम पाया जाता है, दैट इज ल्यूसीफेरेस। याद रखिएगा, राइट। ल्यूसीफेरेस एंजाइम जो होता है लाइट एमिट करने में मदद करता है। तो हमें टीनोफोरा फाइलम के बारे में बातें याद रखनी है। एक्सक्लूसिवली मैरीन फाइल है, इसके अलावा एक्सक्लूसिवली मैरीन इकाइनोडर्मेटा भी होता है, ठीक है। चलो टीनोफोरा का क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट आंसर बता दूं फिर से, प्लूरोब्रैकिया है, ठीक है जी। एनसीईआरटी में टीनोफोरा के बारे में बातें लिखी हैं, आपको पता होनी चाहिए। एक और क्वेश्चन एनिमल किंगडम में से, बच्चे अक्सर कहते हैं पता नहीं किस टॉपिक का कितना वेटेज है। ये मॉक टेस्ट रेगुलरली दोगे ना, पता चल जाएगा कितना वेटेज है, क्योंकि इसे डिजाइन करने वाले वो टीचर्स हैं जिन्होंने एक प्रूवन रिकॉर्ड दिया है, जो पिछले कई डेकेड्स से पढ़ा रहे हैं। That is their experience, right? Lakhs and lakhs of students have been mentored by them. Students are successful not only at the national level but at international level also. Which of the following phylum possesses organ level of organization with beginning of primitive organ system? एक बात ये हो गई, हमें बताना है which of the following phylum, कौन सा फाइलम है जो पोजेस कर रहा है organ level of organisation with beginning of primitive organ system and organ system level of body organisation respectively. क्या ऐसा फ्लैटवर्म्स में है, स्पॉन्जेस में है, राउंड वर्म्स में है, प्रोटोजोन्स में? कॉम्बिनेशन बनाना है इसमें से, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है, राइट? क्या एक दो तीन तीनों में ऐसा है? क्या वन एंड टू करेक्ट है कि एक में तो ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बिगिनिंग है और दूसरे में organ system level of organisation? चलो जी, आंसर होगा flatworms and round worms. Platyhelminthes, Platyhelminthes का मतलब होता है, platy means flat, helminthes means worms. So Platyhelminthes से हमने यहां पे क्या पकड़ लिया? प्लेनेरिया, ये था ना, ये फ्लैटवर्म्स। तो प्लेटी हेलमिंथस एक हो गया। दूसरा हमने क्या कहा जी? राउंड वर्म्स यानी Aschelminthes. Let me go back. So round worms यानी वन एंड थ्री, यहां पे रिस्पेक्टिवली लिखा था। क्वेश्चन समझ आ गया ना सबको? एग्जामिनर ने दो फाइलम्स को मिला करके एक क्वेश्चन बनाया है। इज इट क्लियर जी? किशोर, मुशर्रत, चंद्रू, वैष्णवी, लखन, फरहान, अश्विनी, क्लियर है ना? दैट्स ग्रेट। चलो जी, सो आंसर है हमारे पास वन एंड थ्री। प्लेटीहेलमिंथस का फ्लैटवर्म्स, एशेलमिंथस या नेमाटहेलमिंथस का राउंड वर्म्स। एक ही क्वेश्चन में दो फाइलम के बारे में पूछा गया। Next question, which of the following statements is incorrect? Please please ध्यान दीजिएगा, इनकरेक्ट पूछा था। रिगार्डिंग साइमोस इन्फ्लोरेसेंस, साइमोस इन्फ्लोरेसेंस के विषय में कौन सी बात गलत है? इन्फ्लोरेसेंस याद है, रेसमोस साइमोस पढ़ा है एनसीईआरटी में। Number one, growth of peduncle is definite. Number two, flowers are borne in a basipetal succession. Number three, cymose inflorescence is seen in jasmine. Growth of peduncle is indefinite. Right जी। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं where can I take this mock test? बेटा पीरियोडिकली ऐसे मॉक टेस्ट हम कंडक्ट करते हैं अपने BYJU'S के प्लेटफॉर्म पे। आप BYJU'S की वेबसाइट जो है एक्सप्लोर कीजिए, प्लस हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन हिट कर दीजिए। आने वाली हर न्यूज, हर इंफॉर्मेशन NEET exam से रिलेटेड, फॉर्म कैसे भरना है, फॉर्म कब निकलेगा, सबसे पहले आपको इस बेहतरीन प्लेटफॉर्म पे दे दी जाएगी। BYJU'S के NEET चैनल पे सब इंफॉर्मेशन मिलेगी, राइट? आप हमारा इंस्टाग्राम पेज भी फॉलो कर सकते हैं। सो इनकरेक्ट बताओ जी मेरे राजा बेटा। बहुत से बच्चे डी कह रहे हैं, किशोरी कुलकर्णी का कहना है ओनली वन इज इनकरेक्ट, अश्विनी ने कहा डी। ओके, एक अंदाजा लग गया होगा कि भाई ए और डी में से ही कुछ होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ए में आ रहा है वर्ड डेफिनेट और इसमें इनडेफिनेट, तो यानी ट्विस्ट यहीं छुपा है, है ना जी? Sudhanshu, Pradeepa, Sharad, okay. So now let's see, cymose inflorescence के बारे में पहली बात सही है, growth of peduncle is डेफिनेट या ये गलत है, देखते हैं। Flowers are born in a basipetal succession. Basipetal याद है आपको? चलो मैं एक डायग्राम दिखाता हूं, इसको देख के समझ आ रहा है जी। Cymose inflorescence which is found in jasmine, आप देख पा रहे हैं यंग फ्लावर्स नीचे की तरफ है, यहां पे ओल्ड फ्लावर ऊपर की तरफ है, और पेडंकल कहां टर्मिनेट कर रहा है, डेफिनेट है फ्लावर में। क्लियर हो गया जी? So that means you got the answer correct that the growth of peduncle is indefinite. This is incorrect statement. Basipetal succession वाली बात सही है, जैस्मिन वाली बात सही है, ये वाली बात सही है, तो हमें इनकरेक्ट बताना था, इसलिए हमारा आंसर हो गया डी। सादिक सही है जी, तंजीन, आन्या, नम्रता, मोहम्मद रफी, नितिश, हर्षित, क्लियर। चलो next question, select the correct term concerning Liliaceae family from the options given below. Fabaceae याद कर लीजिए, Liliaceae याद कर लीजिए। फैमिलीज के बारे में याद करना अक्सर बच्चों को बड़ा कठिन लगता है, लेकिन जो बच्चे रेगुलरली हमारा चैनल भी फॉलो कर रहे हैं या हमसे पढ़ रहे हैं byju's में, सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर तरीके से बताते हैं क्लास में, ठीक है जी। Now select the correct term, सही बात concerning the Liliaceae family from the options given below. क्या मोनोकार्पिलरी कंडीशन है, क्या वहां पे एपोकार्पस सिचुएशन है, क्या प्लेसेंटेशन मार्जिनल है, मार्जिनल है या एक्साइल है, याद करके देखिए। ट्राइलोक्यूलर ओवरी है क्या वहां पे? Now let me see how many of you can answer it correctly. Majority of the students are saying D. Neha ने कहा trilocular ovary. Dharmendra, Swaroop, okay ji, easy question है। लिलिएसी का फ्लोरल डायग्राम आपके सामने है। एक सिंगल फ्लोरल डायग्राम बहुत सारी बातें कह देता है किसी भी फैमिली के बारे में, प्लांट फैमिलीज के बारे में जानकारी एक सिंगल डायग्राम के जरिए रिप्रेजेंट कर दी जाती है। मदर एक्सिस का लोकेशन और ये रहा जी ब्रैक्ट। प्लेसेंटेशन कैसे देखना है, कैलेक्स कैसे देखना है, कोरोला कैसे देखना है, सेपल्स पेटल्स फ्यूज हैं तो उसे क्या कहना है, किस प्रकार से स्टेमन्स जो है वो अटैच्ड हैं या नहीं है, ओवरी का पोजीशन कैसा है, एक सिंगल डायग्राम के जरिए आपको ये सब बातें समझ आ जाती हैं। So the correct term concerning the Liliaceae family from the options given below, trilocular ovary. Manish ने सही जवाब दिया है, सुधांशु ने, समर ने, फरीहा ने, करेक्ट आंसर। चलिए जी next question. Vexillary aestivation is a characteristic feature of a family. Vexillary aestivation is a characteristic feature of a family which also exhibits. वही फैमिली के बारे में बताना है जो कि और भी एक फीचर शो कर रही है। इनमें से कौन सा? Epipetalous condition, axile placentation, diadelphous condition या बेरी फ्रूट्स। फ्रूट्स भी पढ़े हैं ना, क्या फ्रूट बेरी है, फ्लैशी है या नहीं है? चलिए जी देखते हैं इधर। Floral diagram of Fabaceae family.
Answer is what? पहले फ्लोरल डायग्राम देखते हैं फेबेसी का। मदर एक्सिस का पोजीशन देखिए, कैलिक्स, कोरोला, अच्छा वेक्सिलरी एस्टिवेशन याद है ना आपको। नेक्स्ट सी गाइनोशियम, ध्यान दीजिए यहां पे क्या सिचुएशन नजर आ रही है आपको। लुक एट द एंड्रोशियम, किस प्रकार से रिप्रेजेंटेड है इस फ्लोरल फॉर्मूला में। राहुल ने कहा डी, सैराज, अमन, किशोर, अजय, मिथिलेश, अर्चित, सूर्य, आशीष, ग्रेट जी। So the correct answer to this question, that is vexillary aestivation is a characteristic feature of a family. What was that family? I have just shown you the floral diagram for that. Answer is diadelphous condition, right? Is it clear जी? चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्रेट, प्यारे प्यारे लाइक्स आते रहने चाहिए। अब आए थोड़े से मजेदार क्वेश्चन जो आपको ये फील कराएंगे कि हम मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं। एनिमल टिश्यूज, ह्यूमन फिजियोलॉजी, कुछ क्वेश्चंस होंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम के, कुछ होंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम के, कुछ क्वेश्चंस मसल कॉन्ट्रैक्शन से रिलेटेड। चलो जी शुरू करते हैं। Question number next, which one of the following cells are found in the structural tissue of the pinna of the ear? तो इसमें एग्जामिनर ने यह जानना चाहा कि क्या आपको पता है ईयर पिन्ना में कौन सा टिश्यू पाया जाता है, क्या ये बोन होती है, क्या ये कार्टिलेज होता है। सो आंसर मिल गया जी, ये कार्टिलेज होता है। कार्टिलेज में किस प्रकार के सेल्स पाए जाते हैं? कार्टिलेज के सेल्स को क्या कहते हैं राजा बेटा? कार्टिलेज के सेल्स को कहते हैं chondrocytes. The cells of the cartilage are called chondrocytes. Is it clear? Gokul, Samriddhi, Jaya, Vishakh, Nitesh, Dilip, Mohammad Rafi. बिल्कुल सही जी। ऑस्टियोसाइट तो बोन के सेल्स होते हैं, ओके। कॉन्ड्रोसाइट्स कार्टिलेज के सेल्स होते हैं। बोन में भी आपको याद है osteoblast bone forming cells, osteocyte कौन से होते हैं? Osteocytes are bone maintaining cells, osteoclasts bone destroying cells. Neurons इसका आंसर हो नहीं सकता, मायोफाइब्रिल इसका आंसर हो नहीं सकता। चलो जी, cartilage, semi rigid flexible connective tissue. Cartilage में जब इंजरी हो जाती है ना तो बड़ी आसानी से ठीक नहीं होती, because blood vessels do not penetrate deep into the cartilage. तभी हम कहते हैं कार्टिलेज इज रिलेटिवली एवेस्कुलर होता है कार्टिलेज, है ना। सो, इसलिए इंजरी हो जाए अगर, कार्टिलेज नोज में भी होता है। कार्टिलेज के टाइप्स आपको पता है, yellow elastic cartilage, hyaline cartilage, white fibrous cartilage. Trachea के ये सी शेप्ड रिंग्स जो होते हैं ये भी कार्टिलेज के बने हुए होते हैं, ठीक है जी। तो cells of the cartilage are known as chondrocytes. Is it clear? Answer is chondrocytes. I am sure majority बच्चों का ये क्वेश्चन सही गया होगा। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्लैंडुलर एपिथेलियम।
Glandular epithelium found in the alimentary canal are called columnar epithelial cells हैं। ग्लैंडुलर वर्ड का मतलब होता है जो कुछ सिक्रीट करे, भाई चाहे म्यूकस सिक्रीट करे या कुछ भी सिक्रीट करे, एनी सेल और tissue which is secretory in nature is a gland. हमारी इंटेस्टाइन में खास तरह के सेल्स पाए जाते हैं जो म्यूकस सिक्रीट करते हैं। बताओ आंसर ए, बिल्कुल जी। वनिता, अभिषेक, किशोरी, साहिल, जहन, जयन, इट इज अमित, अत्रे, मिथिलेश, आलिया, नाज, विजय कुमार, अविनाश, बिल्कुल सही जवाब। Goblet cell secrete mucus. Neuroglia क्या है भाई? न्यूरोग्लिया तो हमारे नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं, ग्लायल सेल्स भी कहते हैं जिन्हें, astrocyte, oligodendrocyte, ependymal cell, microglial cells, है ना। तो शॉन सेल्स क्या होते हैं? शॉन सेल्स तो माइलिन शीथ बनाते हैं न्यूरॉन्स के चारों तरफ। एल्वियोलर सेल्स तो एल्वियोलाई में होते हैं लंग्स में। ओके जी, नाउ ये गॉबलेट सेल का डायग्राम भी देख लीजिए। स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाने वाले गॉबलेट सेल्स म्यूकस सिक्रीट करते हैं। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर इसका हो गया था गॉबलेट सेल्स। चलो नेक्स्ट बताता हूं, ध्यान से पढ़िएगा। Select the correct sequence of prokaryotic cell envelope from the outermost to the innermost layer. मैं तो भाई अंडरलाइन कर रहा हूं, अगर मैं NEET exam दे रहा होता मैं पहले अंडरलाइन कर लेता। एग्जामिनर ने आउटरमोस्ट टू इनरमोस्ट पूछा है, कई बार इनरमोस्ट टू आउटरमोस्ट भी पूछ सकते हैं, सो ध्यान देना है भाई। जोश के साथ साथ होश रखना बड़ा जरूरी होता है। किसी भी एग्जाम में सक्सेसफुल होने के लिए सिर्फ आपको नॉलेज नहीं चाहिए, प्रेजेंस ऑफ माइंड भी चाहिए, आत्मविश्वास चाहिए। जो क्वेश्चन नहीं आता उसे देख के घबराना नहीं है, थोड़ी देर के लिए उसे छोड़ देना है, आगे बढ़ जाना है, रुकना नहीं, अटकना नहीं होता एग्जाम में किसी क्वेश्चन पे। वहीं पे मॉरल डाउन हो जाता है, वहीं पे कॉन्फिडेंस डाउन हो जाता है, वहीं से गलतियों की शुरुआत होती है, नेगेटिविटी आ जाती है, काम खराब हो जाता है। भाई नहीं आता क्वेश्चन तो फॉर द टाइम बीइंग छोड़ देते हैं, बाद में आके देख लेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन सही करना कोई मजबूरी तो नहीं है ना, हमें तो मैक्सिमम मार्क्स लेने हैं, उसके लिए जरूरी नहीं है सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर दो, उनमें से ज्यादा गलत कर दिए तो फायदा क्या हुआ। नेगेटिव मार्किंग से बचना है। सो करेक्ट सीक्वेंस क्या है ऑल माय राजा बेटा एंड रानी बेटियां, याद कीजिए प्रोकैरियोटिक सेल एनवेलप जो होता है it is complex multilayered structure that protects the organism. इसमें glycocalyx, cell wall and cell membrane है। सो यही है जी करेक्ट सीक्वेंस, आउटर मोस्ट से इनर मोस्ट, यानी इस क्वेश्चन का आंसर था C option, third option, right. चलो आगे बढ़ूं, एक बार ना जरा अपने cakes and candies and hearts and roses भेज दीजिए भाई। देख लीजिए बिना रुके हुए ये बुलंद आवाज, ये क्रिस्टल क्लियर आवाज आपके कानों तक पहुंच रही है, ठीक है। चाहे प्यास लगे या ना लगे, भाई मैं पानी नहीं पीऊंगा बीच में, मुझे तो आपके cakes and candies and likes जो हैं इस वर्चुअल वर्ल्ड में जो मेरे सामने आ रहे हैं ना, मेरे लिए वही मायना रखते हैं भाई।
मेरे लिए आपका प्यार, आपका ये विश्वास, ये मायना रखता है। और सुन लीजिए सभी बच्चे, कल भी पेपर डिस्कस होगा 6 बजे सेम टाइम। चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को हिट करके रखिए, एकदम से नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाना चाहिए। चलिए next question, which of the following is are. Examiner ने यहाँ पे इज आर दोनों बातें बोल दी। Thank you so much जी दुर्गा, रागिनी, वैभव, सैयद, ग्रेट। आपके हार्ट जो है मुझ तक पहुँच गए, पेस्ट्रीज भी पहुँच गई हैं, केक्स एंड कैंडीज भी आ गए हैं। Shruti, doctor Vikram, Arjun, thank you. Which of the following is are not found? Examiner ने कहा not found inside mitochondrial matrix. Mitochondria the power house of the cell, cell के अंदर पाया जाने वाला जहाँ पे एटीपी का निर्माण होता है। माइटोकॉन्ड्रिया की outer membrane, inner membrane, space between outer and inner membrane, याद कर लीजिए सारी चीजें। माइटोकॉन्ड्रियल की इनर मेम्ब्रेन के fold cristae, F one F naught particle याद कीजिए, उसके अंदर डीएनए होता है। तो क्या चीज नहीं होती? Options are single circular DNA, RNA, 70S ribosomes, S refers to Svedberg units, right? 80S ribosomes. Answer आ रहा है जी, कुछ बच्चे डी कह रहे हैं, कुछ ए कह रहे हैं। यशील, कृति, नेहा, तेजस्विनी, मनीष, ये देखिए जी माइटोकॉन्ड्रिया का मैट्रिक्स, हमें मिल गए 70 S ribosome. Ribosomes the protein factories जो प्रोटीन्स का निर्माण करते हैं, DNA deoxyribose nucleic acid, mitochondria के क्रिस्टे, ये रहे F naught F one particle, तो आंसर आ जाएगा इसमें एटीएस राइबोसोम्स। अच्छा, इवोल्यूशन में आपने पढ़ा होगा या ओरिजिन ऑफ लाइफ जब आपने पढ़ा है कि भाई किस प्रकार से मल्टी, अ, वो जो, अ, प्रोकैरियोट्स से यूकैरियोट्स बने हैं। एक पुराना प्रोकैरियोटिक सेल रहा होगा, उसने एक स्म-, छोटे प्रोकैरियोटिक सेल को खा लिया, एनगल्फ कर लिया, पर डाइजेस्ट नहीं करा। ये छोटा प्रोकैरियोटिक सेल बड़े प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर रहने लगा, एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन बना करके। तो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर और प्रोकैरियोट्स के अंदर जिस प्रकार के राइबोसोम्स पाए जाते हैं उनमें सिमिलैरिटी है। मैंने आपको माइटोकॉन्ड्रिया का ओरिजिन बताया कि किस प्रकार प्लांट्स में प्लास्टिड और एनिमल सेल में माइटोकॉन्ड्रिया घुस गया है, जो कि एक पुराना प्रोकैरियोटिक सेल ही है। चलिए जी next question, in cyanobacteria, blue green algae याद आ गए, cyanobacteria, the membranous extensions into the cytoplasm containing pigments are known as, are they known as mesosomes, are they known as chromatophores, slime layers या capsules? Cyanobacteria से related question, the membranous extensions into the cytoplasm which are containing the pigment. The correct answer is chromatophore. Mesosome तो respiratory है function में, slime layer and capsule इसका आंसर हो नहीं सकता। पूजा सही जवाब है, दीक्षा का, रोशनी, राम्या, अंकिता, गौरी करेक्ट है, मयंक, रितेश, अनन्या। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़िए, मैं आपके नाम देखता हूँ जरा, मजा आता है आपके नाम लेने में, एक ना फीलिंग आ जाती है कि आमने सामने बच्चे जो है पढ़ रहे हैं, एक डायलॉग बन जाता है, नहीं तो एक मोनोलॉग की तरह लगता है कि एक तरफा कन्वर्सेशन हुआ जा रहा है। The study of chromosomes at meiotic diplotene Cell cycle and cell division का क्वेश्चन बड़ी ही खूबसूरती से बैलेंस्ड पेपर बनाया गया। क्लास 11th के हर चैप्टर में से एग्जामिनर ने क्वेश्चन उठाया है, बैलेंस्ड तरीके से पेपर है। This is called a perfectly balanced well designed question paper. Study of chromosomes at the meiotic diplotene, याद कीजिए meiosis, meiosis 1, meiosis 2, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase की सब स्टेजेस लिप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकिटीन, डिप्लोटीन, डायकाइनेसिस। क्या होता है डिप्लोटीन अवस्था में दिलीप जी बताइए। खालिश, खलीश, Sudhanshu, Malay, Nitesh. Okay, option number 1, the intimately paired chromosomes completely separate from each other, diplotene पे। Second option, the pairing of homologous chromosomes which had initiated in the earlier stages completed. Number 3, homologous chromosomes remain united by chiasmata, या फिर none of these. बताइए जी। रितिका श्रीवास्तव कह रही है सर मेरा नाम लीजिए। <laughs> आपका नाम अपने आप मशहूर हो जाएगा रितिका, जिस दिन आपके नाम के आगे वो दो छोटे छोटे अक्षर लग गए, that is capital D and small R, यानी डॉक्टर रितिका। राइट अनमोल, सही कहा ना मैंने? चलो प्रोफेस 1 में डिप्लोटीन के बारे में जानते हैं, डिसोल्यूशन ऑफ साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स हो जाता है, रिकॉम्बिनेंट होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं एक दूसरे से, except, except at the site of crossover and X-shaped chiasmata. X-shaped chiasmata देखिए इस डायग्राम के जरिए। So the correct answer is homologous chromosomes remain united by chiasmata. Diplotene stage का ये फीचर हमसे एग्जामिनर ने पूछा। बायोमोलिक्यूल्स का question, my favourite, one of my favourite chapters in class 11th, biomolecules. हाँ जी, बायोमोलिक्यूल्स में हमने कार्बोहाइड्रेट पढ़े हैं, फैट्स पढ़े हैं, प्रोटीन्स पढ़े हैं, न्यूक्लिक एसिड्स पढ़े हैं, पानी के बारे में भी पढ़ा था जी। Lactose, lactose is milk sugar, दूध में पाई जाने वाली शुगर होती है लैक्टोस। लैक्टोस बना होता है ग्लूकोज और ग्लूकोज से नहीं, लैक्टोस बनता है ग्लूकोज और फ्रक्टोज से नहीं, वो तो सुक्रोज होता है, फ्रक्टोज एंड गैलेक्टोज से नहीं। So the correct answer is D option. हाँ जी, E answer to this question is D option. That is, पहले आप देख लो सुक्रोज क्या है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज से मिलके बनता है। चलो जी अंडरलाइन करते हैं। सुक्रोज क्या है? Sucrose is called table sugar, चीनी जो है। Sucrose is also called cane sugar. Sucrose गन्ने से मिलती है ना, शुगर केन से, कमर्शियल शुगर, चीनी जो हम खाते हैं ये ग्लूकोज और फ्रक्टोज से मिलके बनती है। लैक्टोस होती है दूध में पाई जाने वाली शुगर, गैलेक्टोस और ग्लूकोज से मिलकर बनती है। लैक्टेस एंजाइम जो होता है हमारी इंटेस्टाइन में, लैक्टेस एंजाइम लैक्टोज को तोड़ देता है ग्लूकोज में, एंड गैलेक्टोस में। कुछ बच्चों में जन्म से ही लैक्टेस एंजाइम या तो होता ही नहीं है या बहुत कम होता है, तो वो मिल्क शुगर लैक्टोज को डाइजेस्ट नहीं कर सकते, उसे लैक्टोस इनटॉलरेंस कहते हैं, राइट जी, उसे लैक्टोस इनटॉलरेंस कहते हैं। माल्टोस क्या है? माल्ट शुगर जर्मिनेटिंग सीड्स में पाई जाती है, ग्लूकोज और ग्लूकोज से मिलके बनी है। ये सारे क्या थे? ये सारे डाइसेकेराइड्स थे। Is it clear? चलो, so the answer is glucose plus galactose, right? चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, एजर्शन रीजन। हमने एजर्शन रीजन के क्वेश्चंस भी डाले इसमें ताकि आपका कॉन्फिडेंस बढ़े, कंसेप्ट क्लैरिटी हो। देखिए, जब आपके सामने एक क्वेश्चन और चार आंसर होते हैं तो इंसान टिक कर लेता है। जब कभी हमें यह देखना हो कि दो स्टेटमेंट्स हैं, दोनों सही हैं या नहीं है, दूसरी स्टेटमेंट भी सही है और पहली का कारण है या नहीं है, या फिर दोनों गलत हैं, एक गलत है दूसरी नहीं है, ठीक है, ये एजर्शन रीजन क्वेश्चंस होते हैं। इज इट क्लियर जी? राइट नाउ रीटा ने पूछा है सर टेस्ट अब कब होगा? रीटा बेटा, मैंने आपसे कहा आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को हिट करिए, इंस्टाग्राम पेज फॉलो कीजिए और वेबसाइट byjus का देखिए। ऐसे पीरियोडिक टेस्ट हम लेते रहेंगे, आपको मजबूत बनाएँगे जब तक कि एक्चुअली आपका एग्जाम नीट का नहीं हो जाता। हमारा मकसद है आपको साइमुलेटरी कंडीशंस देनी, सेम तरह का पेपर आपको देना और उसे डिस्कस करना। जब हम डिस्कस करते हैं तो कितनी और एक्स्ट्रा बातें भी पता चलती हैं। चलिए जी, मैं एजर्शन और रीजन पढ़ता हूँ। Assertion, during meiotic cell division the chromosome content of the daughter cell is halved, आधा हो जाता है। मियोटिक सेल डिवीजन के समय chromosome content of the daughter cells is halved by the end of meiosis one itself. Yet, फिर भी meiosis two is essential for generation of haploid cells. फिर भी मियोसिस टू होना आवश्यक है हैप्लॉइड सेल्स बनने के लिए। नाउ नीट के पेपर में क्या एजर्शन रीजन क्वेश्चंस होते हैं? अगर हम पिछले साल की बात करें, जो पेपर आया उसमें एजर्शन रीजन नहीं थे, लेकिन एजर्शन रीजन क्वेश्चंस प्रैक्टिस जरूर कर लेने चाहिए भाई। किसी भी साल इस तरह का क्वेश्चन दे सकता है एग्जामिनर, कोई बड़ी बात नहीं है, सो घबराना नहीं है। Reason, during meiosis two the duplicated sister chromatids, याद कीजिए जो डुप्लीकेट हुए सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं वो सेपरेट होते हैं एक दूसरे से और वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं हैप्लॉइड डॉटर सेल्स में। पहले तो ये देखिए कि क्या दोनों बातें सही हैं, आपने कहा जी सही है। फिर सोचिए क्या रीजन एजर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है, क्या रीजन एजर्शन को करेक्टली एक्सप्लेन कर रहा है? धर्मेंद्र बेटा ये क्लास इलेवेंथ का ही क्वेश्चन है, क्लास इलेवेंथ के सिलेबस में से जो cell division and cell cycle वाला चैप्टर है उसमें से लिया गया। नाउ अब ये चार ऑप्शंस थे, both assertion and reason are true and the reason is correct explanation of assertion. B होगा अगर assertion reason true है but reason is not correct explanation of assertion.
सी होगा अगर एजर्शन तो ट्रू है बट रीजन फॉल्स है, और डी अगर एजर्शन फॉल्स है और रीजन ट्रू है। सो, हमारे पास आंसर इसका क्या हो जाएगा जी? दोनों स्टेटमेंट्स जो हैं वो ट्रू हैं और जो सेकंड स्टेटमेंट है वो पहली को एक्सप्लेन कर रही है। Is it clear? Right? Is it clear, Sandhya? So both the statements are correct and reason is the correct explanation of assertion. चलिए जी, एक और question. Consider a diploid cell. Diploid मतलब 2n number of chromosomes that has total 16 chromosome, जिसमें कि 16 क्रोमोसोम्स हैं। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे, I like this question. At the end of meiosis 1, जब मियोसिस 1 हो जाएगा, the cell will contain X number of chromosomes. उस समय सेल में क्रोमोसोम्स कितने होंगे? मियोसिस 1 कंप्लीट होने पे क्रोमोसोम्स कितने हैं and the Y number of sister chromatids और क्रोमेटिड्स कितने हैं? हमें एग्जामिनर ने बता दिया कि एक डिप्लॉयड सेल में 16 क्रोमोसोम है, तो हैप्लॉइड सिचुएशन में 8 आ गए। हमें मियोसिस 1 का अंत हो जाने पे क्या हैप्लॉइड कंडीशन तब अचीव हो जाती है? क्रोमोसोम एंड क्रोमेटिड का नंबर बताना है। बताइए जी, अभिषेक, मयंक, संतोष। BYJU'S की all India level test series जो है रेगुलर चल रही है बेटा। मैंने आपको बताया कि किस प्रकार से आपने ज्वाइन करना है उन टेस्ट्स को। इधर देखिए जी, मियोसिस की कंप्लीट प्रक्रिया इस छोटे से स्लाइड के जरिए आपको समझाई गई है। यहां पे आप देख पा रहे हैं मियोसिस 1 का अंत होते ही जो डॉटर सेल्स हैं, डॉटर न्यूक्लियाई दिखाया हमने, उनमें कितने क्रोमोसोम्स हैं और कितनी क्रोमेटिड्स हैं, right? So the correct answer will be, correct answer will be that at the end of meiosis 1 the cell will contain X number of chromosome यानी 8 number of chromosomes and Y number of sister chromatids यानी 16 sister chromatids. Is it clear? Right? Clear है? लाइक दब रहे हैं ना साथ साथ, एनर्जी कम नहीं होनी चाहिए। जब भी आपको लगे ना कि सर की आवाज उतनी क्रिस्टल क्लियर और उतनी बुलंद नहीं रही है, तभी से जल्दी से लाइक दबाने शुरू कर दीजिए जी। चलिए जी, प्लांट्स में से एक और क्वेश्चन प्लांट फिजियोलॉजी का। Which group belongs to C4 plants? C3 plants, C4 plants. Photosynthesis जिन्होंने अच्छे से पढ़ा है, प्रकाश संश्लेषण की वो प्रक्रिया जिसके जरिए ग्रीन प्लांट्स अपने भोजन का निर्माण करते हैं सनलाइट का इस्तेमाल करते हुए। C4 प्लांट्स का जिक्र हो रहा है, इनमें से <clears throat> maize, wheat, maize, sugarcane, sugarcane, mustard, maize या rice. <clears throat> The correct answer is maize and sugarcane, right ji. C4 plants की खास तरह की स्ट्रेटजी आप जानते हैं। आदित्य ने पूछा है <clears throat> मॉक टेस्ट का सिलेबस क्या है। ये पेपर भी फुल सिलेबस लिया है हमने, आगे आने वाले पेपर्स भी आदित्य रावत बेटा फुल सिलेबस ही लिए जाएँगे। Is it clear? चले जी, photosynthesis one of my favourite chapters. एक और क्वेश्चन आपके सामने, वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स, पानी को जो स्प्लिट कर देगा, water splitting complex is associated with which of the following? जो पानी को स्प्लिट करता है कॉम्प्लेक्स, वो फोटोसिस्टम 1 के साथ एसोसिएटेड है, फोटोसिस्टम 2 के साथ एसोसिएटेड है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन में अंदर की तरफ है या बाहर की तरफ है? बड़ा ही खूबसूरत क्वेश्चन डिजाइन किया गया जी ये भी। हैं जी, तनु एग्री करेंगी, नेहा विल यू एग्री? नहीं, ये, आ, ये ट्वेल्थ में से क्यों नहीं है बेटा? आज जितने भी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहा हूं ना वो क्लास इलेवेंथ के हैं। ऐसा सेम सेशन कल भी है 6 बजे ही, तब क्लास ट्वेल्थ वाले क्वेश्चंस डिस्कस होंगे। दो सेशंस में हमने बांट दिया था इसे, फिजिक्स भी डिस्कस होगा, केमिस्ट्री भी डिस्कस होगा, पूरा मॉक टेस्ट डिस्कस होगा, नए मॉक टेस्ट होंगे वो भी डिस्कस होंगे। चलिए जी, the answer to this question is, पहले आप देख लीजिए लाइट रिएक्शन फोटोसिस्टम का, दिस इज फोटोसिस्टम 2। स्लाइड कितनी खूबसूरत है, मजा आ गया जी मुझे तो देख के। दिस इज फोटोसिस्टम 1, लाइट स्ट्राइक कर रही है, ये है जी इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन, ये रही हमारी thylakoid membrane, bilayer of phospholipid दिख रही है। ये है जी एटीपी सिंथेस, हाइड्रोजन को पंप करके बाहर फेंक रहा है और एटीपी का निर्माण कर रहा है। यहां पे देखिए photolysis of water, water splitting जो है क्या हो रहा है, राइट जी। So this is associated with PS2। Is it clear ji? Captain Rahul ji clear है? So the water splitting complex is associated with PS2 यानी photosystem 2 and located on the inner side of the thylakoid membrane. This can be framed as a question. Simple question, very good question. Chalo ji, next question. First enzyme which starts the glycolytic pathway. Glycolysis याद कर लीजिए जी। Glucose, glucose 6 phosphate, fructose 6 phosphate, glycolysis की ये प्रक्रिया जो सेल के अंदर हो रही है जिसमें ग्लाइको-, ग्लूकोज को तोड़ा जा रहा है, क्या पहला एंजाइम वहां पे फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज है? नहीं। क्या पीईपी कार्बोक्सिलेज है, या फिर आपका जाना पहचाना हेक्सोकाइनेज है, या फिर आइसोमेरेज है? चलो जी, ग्लाइकोलिसिस के सभी रिएक्शंस आपके सामने। ग्लूकोज पहला enzyme, I got it, hexokinase, which converts glucose into glucose 6 phosphate. Glucose 6 phosphate को फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट में परिवर्तित करता है फॉस्फोहेक्सोस आइसोमेरेज, हेक्सोस शुगर्स हैं, आइसोमेराइजेशन हो रहा है। फॉस्फोफ्रक्टोकाइनेज फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट को फ्रक्टोज 1,6 बाइफॉस्फेट में बदलता है, ठीक है जी। एल्डोलेस उसे ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट में, और उसके बाद डाइहाइड्रोक्सी एसीटोन फॉस्फेट। चलिए कंप्लीट रिएक्शंस तो हम नहीं डिस्कस कर सकते यहाँ पे, एंजाइम का जिक्र हो रहा था वो हमने आपके सामने रखा। तो answer is hexokinase. Is it clear? Hexokinase important enzyme. चलिए जी आगे बढ़े, next, respiratory climacteric is found in plant hormones. थोड़ा सा याद कीजिए, ऑक्सिन्स, गिब्रोलिन, साइटोकाइनिन, इथाइलिन, याद है कुछ गैशियस हार्मोन? रेस्पिरेशन का क्लाइमेक्स जब हो जाता है किसी पर्टिकुलर हार्मोन के कारण, याद है गैशियस हार्मोन? चलो बताओ मुझे कौन सा है जी हार्मोन जो मैंने अभी पूछा आपसे, गैशियस हार्मोन। ओके बताइए जल्दी से। मुकेश, नरोत्तम, दर्शना, प्रणय बेटा, अत्री, ऑल माई राजा बेटा एंड रानी बेटियाँ, इथाइलिन, ये हुआ ना सही जवाब, ग्रेट। सो ऐसी सिचुएशन रेस्पिरेटरी क्लाइमैक्टिक की पाई जाती है टमेटोज में, बनानाज में, मेलन्स में। So the answer is all of the above. Ethylene हमें याद रखना है, ओके ठीक है जी, इथाइलिन याद रखिएगा, शॉर्ट में लिख दिया मैंने। चलो आगे बढ़ते हैं, next question. Which plant hormone is responsible for the induction of parthenocarpy, development of the fruit without fertilization? Seedless fruits भी देखे हैं आपने। क्या ये ऑक्सिन का काम है, क्या ये इथाइलिन क्या है, क्या ये साइटोकाइनिन्स हैं, या फिर गिब्रोलिन्स हैं जिन्हें आप जिब्रोलिन्स भी कहते हैं? मिथुन जी बताइए जल्दी से। Tejaswini, what is the correct answer to this question? हाँ जी, the correct answer to this question is auxins. Okay, plant hormones. Next question. चलिए जी, ये आ गया हमारा ह्यूमन फिजियोलॉजी का respiratory system, breathing and gas exchange का ये क्वेश्चन। मैं अक्सर अपने लेक्चर्स में पढ़ाता भी हूं ये बात, राइट? आप मेरे लेक्चर्स अगर देखें यूट्यूब पे तो आपको मिलेगी ये बात। A person suffers punctures in his chest cavity in an accident. एक दुर्घटना में चेस्ट कैविटी में पंक्चर हो गया है, without any damage to the lungs, फेफड़ों को, लंग्स को कोई नुकसान नहीं पहुँचा। इट्स इफेक्ट कुड बी, इसका क्या नतीजा निकल सकता है? ब्रीदिंग रेट कम हो जाएगा, rapid increase in breathing rate, no change in respiration, या फिर सेसेशन और the stoppage of breathing. Ravindra, Bharat, mister Gautam, Gargi, सही जवाब है जी सेसेशन और the stoppage of breathing. Pressure disturb हो जाएगा। ब्रीदिंग सारा खेल ही प्रेशर का है। Diaphragm which is the most important muscle, which is a muscular partition between your thorax and abdomen, diaphragm up down move करता है तो सांस लेते हैं हम, है ना। डायफ्राम भी पंचर हो जाए तो इमीडिएट डेथ हो जाती है। चले जी, सो चेस्ट कैविटी में अगर पंचर हुआ, एयर प्रेशर डिस्टर्ब होगा, लंग्स को चाहे नुकसान नहीं भी पहुँचा, एयर प्रेशर डिस्टर्ब होते ही लंग्स कोलैप्स कर जाएँगे। ब्रीदिंग एंड गैस एक्सचेंज का एक और question, Mark the true statement among the following with reference to normal breathing. Normally जब हम सांस लेते हैं, हवा अंदर जा रही है लंग्स में, हवा बाहर आ रही है, डायफ्राम अप डाउन मूव कर रहा है। Breathing with the help of diaphragm is called abdominal breathing. 75% role diaphragm का है। डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हुआ, डाउन हुआ, चेस्ट जो है, चेस्ट वाला region along with rib cage moves upward and outward. Inspiration is an active process, muscle की कॉन्ट्रैक्शन के कारण है। Intercostal muscles, external intercostal muscles जो रिब्स के साथ जुड़े वो कॉन्ट्रैक्ट करे, अंदर का प्रेशर कम हुआ बाहर के मुकाबले, नेगेटिव प्रेशर क्रिएट हुआ, हवा अंदर चली गई। So inspiration is an active process and expiration is passive. हमें ट्रू स्टेटमेंट बतानी थी एंड राजा बेटा B is the correct answer. Inspiration active है और जो एक्सपिरेशन है वो पैसिव है। इंस्पिरेटरी मसल्स का अगर नाम पूछा जाए, हमारे इंस्पिरेटरी मसल्स हैं डायाफ्राम, जिसको फ्रेनिक मसल या मिड्रिफ भी कहते हैं। जितने बच्चे अभी हमारे साथ बाद में जुड़े हैं ना, चैनल सब्सक्राइब कर लो जल्दी से, राइट? ऐसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इसी चैनल पे मिलेगी। देखो किसी ने बी आंसर लिख के भेजा, इतना बड़ा बड़ा, ओके ग्रेट अक्षय ठाकुर जी, हाँ जी समझ रहे हैं सब। चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को हिट करो, इंपॉर्टेंट है, कोई भी सेशन मिस नहीं होना चाहिए आपका। और जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं लाइक, ओके जी, इंस्पिरेटरी मसल डायाफ्राम एंड दूसरे हैं एक्सटर्नल इंटरकॉस्टल मसल्स। हम अपने इस चैनल पे रेगुलरली लाइव क्विजेस भी आपके साथ ले रहे हैं, बहुत बेहतरीन क्विजेस होते हैं, तो चैनल आपने सब्सक्राइब करा होगा तो आप जो है क्विज देख पाएंगे, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन देखें हम, राइट, कैन यू सी? अच्छा, बहुत से बच्चे पूछ रहे हैं कि ये क्वेश्चन पेपर हमें कहां मिलेगा। ये जो वीडियो है इसका डिस्क्रिप्शन देखिए नीचे, डिस्क्रिप्शन में आपके लिए क्वेश्चन पेपर दिया गया है। यही तो खूबसूरती है हमारे इस प्लेटफॉर्म की। चलो जी राजा बेटा, next question, which of the following is called the pacemaker of the heart? ये रहा हमारा दिल, फोर चैम्बर्ड हार्ट। मैंने जितने लेक्चर्स लिए byjus के इस प्लेटफॉर्म पे डिटेल में डिस्कस करी है ये चीज आपके साथ, सारे वीडियोस पीछे के देख लीजिएगा, सिर्फ मेरे ही नहीं और भी टीचर्स की वीडियोस आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। ब्यूटीफुल वीडियोस हैं, बेहतरीन एनिमेशन, सबसे डिसिप्लिन लेक्चर्स इसी प्लेटफॉर्म पे मिलेंगे। हार्ट ऑफ द हार्ट किसे कहते हैं? दिल की जो धड़कन है। हार्ट का पेसमेकर कहां पे प्रेजेंट है जी? राइट एट्रियम में प्रेजेंट है। क्या उसे एसए नोड कहते हैं, क्या उसे एवी नोड कहते हैं, परकिंजे फाइबर्स कहते हैं या बंडल ऑफ हिज कहते हैं? So the pacemaker of the heart क्या है जी? मॉडिफाइड मस्कुलर टिश्यू है, that is S A node और द साइनोएट्रियल नोड। ये रहा S A node. Sinoatrial node is the natural pacemaker of the heart.
Node of Keith and Flack भी कहते हैं। अपने आप कार्डियक इंपल्सेस ओरिजिनेट करता है ताकि हार्ट बीट करता रहे, इसीलिए हार्ट को, ह्यूमन हार्ट को, वर्टिब्रेट्स के हार्ट को मायोजेनिक हार्ट कहते हैं। ठीक है जी। So the answer is SA node. AV node, atrioventricular node जो होता है, this is called what राजा बेटा एंड रानी बेटियाँ, this is called reserve pacemaker, it is also called pace setter. Heart का ये जितना भी नोडल टिश्यू है ना, SA node, AV node, bundle of His, Purkinje fibre, ये सभी कार्डियक इंपल्स इनिशिएट कर सकते हैं। एसए नोड अगर फेल हो जाए तो AV node takes over its function. Now जब ये सभी कार्डियक इंपल्स इनिशिएट कर सकते हैं तो सिर्फ एसए नोड को पेसमेकर क्यों कहते हैं? वो इसलिए because its rate of discharge of electrical impulses is maximum. सबसे ज्यादा रेट ऑफ इंपल्स डिस्चार्ज इसका है, 70 टू 80 इंपल्सेस पर मिनट है ना नॉर्मली, नेचुरली, इसीलिए it decides the rate at which heart beats. SA node fail हो गया तो फिर रिजर्व पेसमेकर है AV node, AV node fail हो गया तो परकिंजे फाइबर और बंडल ऑफ हिज भी इंपल्स इनिशिएट कर सकते हैं। Which of the following is an organic compound? ये क्वेश्चन लिया गया है एंजाइम्स वाले टॉपिक में से। Enzymes can be simple enzymes, enzymes can be conjugated enzymes. Conjugated enzyme is also called holoenzyme. Holoenzyme has a protein part and it also has a non-protein part. Protein part which determines the structure and, um, uh, उसका जो structure है, uh, uh, specificity determine करेगा, और जो non-protein part होता है that is what is called as, what is the non-protein part called as? पढ़ा है ना आपने, उसमें प्रोस्थेटिक ग्रुप, कोएंजाइम पढ़ा होगा, कोफैक्टर्स पढ़े होंगे, मेटल एक्टिवेटर्स पढ़ा है जी आपने, मिथुन, रोहित, गार्गी। चलो, so the answer to this is prosthetic group and coenzyme. Coenzymes ज्यादातर विटामिन्स जो है वो कोएंजाइम्स बनाते हैं, जैसे कोबामाइड है, है ना, फ्लेविन मोनोन्यूक्लियोटाइड है, FMN, FAD, flavin adenine dinucleotide, flavin mononucleotide, nicotinamide adenine dinucleotide, है ना, ये सब पढ़े हैं आपने चीजें। चलो जी, मेटल आयंस भी आपको पता है, कार्बोनिक एनहाइड्रेस को जिंक चाहिए, मायोसिन एटीपीएस एंजाइम को मैग्नीशियम आयंस चाहिए, सलिवरी अमाइलेज एंजाइम को क्लोराइड आयंस चाहिए। सर्कुलेटरी सिस्टम का नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, देखें, चलो, choose the correct option, correct option which properly represents pulmonary circulation in humans. Diagram बना लेते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। Simple, right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle. Right atrium से ब्लड राइट वेंट्रिकल की तरफ और यहां से ब्लड गया लंग्स की तरफ। लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल और यहां से ब्लड गया बॉडी पार्ट्स की तरफ। लंग्स ने ब्लड को ऑक्सीजनेट करना है, ऑक्सीजनेट करके पल्मोनरी वेन्स के जरिए यहां पे भेज देना है। तो ये सीक्वेंस बताना है हमने। दो बातें आपको दिख रही हैं। पहले राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स की तरफ गया, लंग्स ने ऑक्सीजनेट करा और वो लेफ्ट ऑरिकल में गया। पहला ऑप्शन ही सही है जी इसमें। वंडरफुल, हमने यही पकड़ लिया आंसर, हमें बाकी के ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है जी, बड़ी खूबसूरती से हमने आपको पल्मोनरी सर्कुलेशन समझा दिया। दूसरा है सिस्टेमिक सर्कुलेशन। जब लेफ्ट वेंट्रिकल से आयोटा के थ्रू टिश्यूज तक ब्लड जाता है, बॉडी सिस्टम्स में जाता है, that is systemic circulation. Aorta is the largest blood vessel, बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं आयोटा की। ठीक है, सो पहला वाला सही है। राइट वेंट्रिकल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स के पास गया, लंग्स ने ब्लड को ऑक्सीजनेट करके लेफ्ट ऑरिकल को two pairs of pulmonary veins के थ्रू भेजा। पल्मोनरी वेन नाम तो वेन है, लेकिन ब्लड उसमें ऑक्सीजनेटेड होता है। ठीक है जी, correct. Which of the following is the fibrous sac that surrounds the heart? Heart को एनक्लोज करती है एक फाइब्रस सैक। बताओ मुझे, दिल आपका कौन से फाइब्रस सैक में एनक्लोज्ड है? Is it peritoneum, is it precordium, is it pericardium, is it pleura? Ozan, Kunal, Sushila, answer is correct, it is pericardium. Pericardium की भी फर्दर लेयर्स होती हैं। There is outer fibrous pericardium, there is inner serous pericardium. लिख दूं मैं फाइब्रस पेरिकार्डियम और दूसरी होती है सीरस पेरिकार्डियम। सीरस पेरिकार्डियम की भी फर्दर दो लेयर्स होती हैं, outer parietal pericardium and inner visceral pericardium. Visceral pericardium का ही दूसरा नाम एपिकार्डियम भी होता है। सो दिस पेरिकार्डियम लेयर जो है हार्ट को कवर करती है। हार्ट के ऊपर एपिकार्डियल फैट भी पाया जाता है। ये देख लो, सुंदर सी pericardium layer. Peri means around, cardium means heart. थोड़ी सी पेरिकार्डियम ऐसे उधेड़ के आपको खोल के दिखाई गई है, उसके नीचे जो पीला पीला दिख रहा है ना, चेतन, आशीष, लखन, शाजिया, दिलीप, लिप्सा, ब्यूटीफुल नेम। <laughs> उसके नीचे जो आपको दिख रहा है ना वो एपिकार्डियल फैट होता है। So the answer to this question that the fibrous sac surrounding the heart is pericardium. Pericardium में पेरिकार्डियल फ्लूइड भी होता है which minimises friction during heart beat. Circulation से ही लिया गया एक और question, which part of the blood transports minerals, vitamins, sugars and other food to all part of the body? Blood. Blood, the study of blood is hematology. 5 लीटर ब्लड एक इंसान में पाया जाता है। ब्लड की कॉम्पोजिशन में है प्लाज्मा और उसके अलावा फॉर्म्ड एलिमेंट्स, राइट जी। प्लाज्मा 55 टू 60% जो है वो प्लाज्मा होता है, 40 टू 45% फॉर्म्ड एलिमेंट्स हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट्स में आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज, प्लेटलेट्स। तो प्लाज्मा में ही तो प्रेजेंट होता है ना ये सारी चीजें। प्लाज्मा में 91 टू 92% तो पानी ही होता है। पानी के अलावा प्लाज्मा में जो बाकी ये सब चीजें पाई जाती हैं वो यही हैं, शुगर्स हैं और सब्सटेंसेस हैं, नाइट्रोजनस वेस्ट हैं, नॉन, नॉन नाइट्रोजनस वेस्ट भी हैं। Answer is plasma. Easy and good question. रोशनी ठीक है जी। चलो, which of the following is correct? Examiner ने करेक्ट बात पूछी। Which of the following is correct with respect to juxtamedullary nephrons? Kidney में नेफ्रॉन्स दो तरह के हैं, एक होते हैं कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स और एक होते हैं जक्स्टामेडुलरी नेफ्रॉन्स। ये रहा बोमेन्स कैप्सूल, ये रही पीसीटी, ये रहा लूप ऑफ हेनले। कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स का लूप ऑफ हेनले उतना ज्यादा डीप नहीं जाता है मेडुला में। Juxtamedullary nephrons are present at the junction of cortex and medulla and juxtamedullary nephrons का लूप ऑफ हेनले ज्यादा लंबा होता है और इनमें वासा रेक्टा भी पाया जाता है। देख पा रहे हैं मेरे पीछे, लूप ऑफ हेनले ज्यादा लंबा है। सो जक्स्टामेडुलरी नेफ्रॉन में loop of Henle is long, Henle's loop extend deep into the medulla. ये वाली चीज मेडुला है। नेफ्रॉन्स दो तरह के हैं, cortical nephrons, juxtamedullary. Juxtamedullary nephrons are located at junction of cortex and medulla. Their loop of Henle is long, they have vasa recta and they form urine. जब पानी कम होता है, ये कंसंट्रेटेड यूरिन बनाने में काम आते हैं। So both A and B are correct options. Is it clear? Ravindra Babuji, Nitesh, मैंने आपका मैसेज पढ़ लिया, आपने कितनी बार कॉपी पेस्ट करा है सेम मैसेज। कृपया अपना फोकस जो है उसे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन को देखने में लगाइए, ठीक है। Henle's loop, loop of Henle along with dash.
Plays a significant role in dash which helps to produce concentrated urine. हमारा जो यूरिन होता है वो प्लाज्मा के कंपैरिजन में चार गुना ज्यादा कंसंट्रेटेड होता है। प्लाज्मा की ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन 300 मिली ऑस्मोल्स होती है, यूरिन की 1200 मिली ऑस्मोल्स। हमारा शरीर कंसंट्रेटेड यूरिन या डाइल्यूट यूरिन दोनों तरह का बना सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने पानी कितना पिया है, शरीर में कितना पानी अवेलेबल है, उसके हिसाब से। ठीक है जी। सो इसका आंसर होगा vasa recta and counter current mechanism, CCM। What is vasa recta? वो कैपिलरीज जो लूप ऑफ हेनले के पैरेलल होती हैं। लूप ऑफ हेनले के द्वारा बाहर फेंका गया सॉल्ट वासा रेक्टा स्वयं में एब्जॉर्ब कर लेती है, इसीलिए वासा रेक्टा यानी उन कैपिलरी लूप्स को काउंटर करंट मल्टीप्लायर ना कह के काउंटर करंट एक्सचेंजर कहा जाता है। Loop of Henle counter current multiplier है। Is it clear? चलो नेक्स्ट, व्हाइट मसल्स। हमारे पास red muscle fibres and white muscle fibres होते हैं। Red muscle fibres are red in colour because of abundant myoglobin. Red वाले थिन होते हैं, थिन नर्व्स उन्हें सप्लाई करती हैं, एरोबिक मेटाबॉलिज्म शो करते हैं, उनमें माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज्यादा है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नंबर कम है। जिस भी एक्टिविटी को ज्यादा लंबे समय तक धीरे-धीरे करना है वहां पे रेड फाइबर्स इस्तेमाल होंगे। जिस एक्टिविटी को बड़ी तेजी से झटके के साथ करना है, जैसे स्प्रिंट रेस हो गया, तेजी से दौड़ना है, सो वहां पे व्हाइट मसल फाइबर। अब आई बॉल का मूवमेंट है ऐसे ऐसे, यहां पे व्हाइट मसल फाइबर्स चाहिए होंगे। ठीक है जी। Fast paced short duration work यहां भी चाहिए होंगे। तो कहां पे नहीं चाहिए होंगे, जैसा कि मैंने कहा slow tonic fibres sustained work करते हैं, ये काम रेड मसल फाइबर्स का है। जैसे कि मैराथन रेस अगर आपको जीतनी है तो आपके पास रेड मसल फाइबर्स का नंबर ज्यादा होना चाहिए, राइट मेरे राजा बेटा। चलो एक और क्वेश्चन, ड्यूरिंग मसल कॉन्ट्रैक्शन, जब मसल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं, which of the following shortens. अब इसके लिए आपको अच्छे से पता होनी चाहिए थी sliding filament theory of muscle contraction. याद है मसल में ये वाले होते हैं जी एक्टिन फिलामेंट्स, है ना, ये वाले बीच में दिखा रहा हूं मायोसिन फिलामेंट्स, मायोसिन वाली थिक फिलामेंट्स हैं, इनका डायमीटर ज्यादा है, ये मायोसिन क्रॉस ब्रिजेस होते हैं, है ना। सो यहां पे आपने पढ़ा है ये जिग जैग लाइन जो होती है, जिसको स्विस चैनशिबे लाइन भी कहते हैं, जेड लाइन भी कहते हैं। तो इतना एरिया क्या है ये, this is what is A band और द डार्क बैंड। सार्कोमियर क्या होता है?
एक जेड लाइन से या क्राउसेस मेम्ब्रेन कहते हैं उससे लेके दूसरी जेड लाइन तक का एरिया सार्कोमियर है। Sarcomeres are the functional units of a muscle fibre. जब मसल फाइबर्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो जेड लाइंस पास पास आती हैं, जेड लाइन पास आएंगी तो नेचुरली सार्कोमियर शॉर्टन हो जाएगा। ए बैंड शॉर्ट नहीं होगा, A band remains as it is, I band छोटा होगा। सो 2 एंड 3 वाला जो कॉम्बिनेशन है वो इसमें सही है, यानी बी ऑप्शन। क्लियर है जी? मजा आया रितेश, राइट? चलो आगे बढ़ते हैं, next question. Depolarization of the axonal membrane, ये रहा axon, okay, this is axon. Axon की प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्सोलेमा, राइट? यहां पे सोडियम चैनल्स हैं, पोटेशियम चैनल्स हैं, लीकेज चैनल्स, इसके अलावा voltage gated sodium, voltage gated potassium. जब हम इसको स्टिमुलस देते हैं तो वोल्टेज गेटेड सोडियम चैनल्स खुल जाते हैं, सोडियम का इन्फ्लक्स होता है एक्सोप्लाज्म में, तो सोडियम की एंट्री हो जाने से डीपोलराइजेशन हो जाता है। ये इंपॉर्टेंट है, depolarization is because of influx of sodium, ठीक है, याद रहेगा। रीपोलराइज कब होता है? जब अंदर से पोटेशियम बाहर जाएगा, पोटेशियम का ई फ्लक्स होगा। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आंसर देख लेते हैं जिसका इन्फ्लक्स ऑफ सोडियम आयंस। ये भी अच्छा क्वेश्चन है, गुड क्वालिटी क्वेश्चन। जब क्वेश्चन प्यारे प्यारे लगे तो आपके प्यारे प्यारे लाइक्स आ जाने चाहिए। चलो जी, which part of the brain has control center for respiration? Neural control and coordination का question. Fore brain, mid brain, hind brain. Hind brain में है pons, medulla, cerebellum. Cerebellum is second largest part of the brain. It is also called little brain. Cerebellum maintains your balance and equilibrium and muscle tone. Medulla. Medulla has medullary rhythmicity area which maintains basic rhythm of respiration. Medulla has cardiostimulatory center and cardio inhibitory center. जो ब्रीदिंग सेंटर है मेडुला में है, सलाइवेशन के लिए, वॉमिटिंग के लिए सारे reflex centre, even vasomotor centre for regulating blood pressure, ये सब प्रेजेंट है मेडुला में। ठीक है जी। सेरिबेलम आपका बैलेंस एंड इक्विलिब्रियम बनाता है। बॉडी टेम्परेचर रेगुलेट करने के लिए सेंटर कहां है? हाइपोथैलेमस में। Hypothalamus is the thermostat of the body. Choose the odd one out. ये हार्मोन्स वाला chapter, chemical control and coordination. Hormones का केमिकल नेचर प्रोटीन हो सकता है, स्टेरॉइड हो सकता है, कैटेकोलामीन। तो इनमें से ऑड क्या है? कॉर्टिसोल तो होता है स्टेरॉइडल, स्टेरॉइड्स जो है उसमें, अ, कोलेस्ट्रॉल के डेरिवेटिव्स हैं वो। साइक्लोपेंटेनो पर हाइड्रोफेनेंथ्रीन न्यूक्लियस होता है, कोलेस्ट्रॉल से जो डेरिवेटिव्स ये बनते हैं। ईस्ट्रोजन भी स्टेरॉइड है, फीमेल सेक्स हार्मोन, टेस्टोस्टेरोन भी स्टेरॉइड है। So the answer to this will be epinephrine और एड्रीनलिन, बिकॉज इनमें कैटेकॉल रिंग है तो ये कैटेकोलामीन है। ठीक है जी। कैटेकोलामीन्स में क्या क्या आता है? Epinephrine, norepinephrine, dopamine. Shivani clear है जी?
Right, so the correct answer is epinephrine. मजा आ रहा है बताओ, लग रहा है ना कि एक्चुअली नीट जैसे एग्जाम के क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। यही खूबसूरती है हमारे इस वेल डिसिप्लिन्ड प्लेटफॉर्म की, जिसका नाम है BYJU'S, जो आपको देता है core quality education without any mixing, कोई मिलावट नहीं है, एकदम खालिस, एकदम purest form of education. Agreed हैं जी मुझसे, सहमत हैं? तो फिर लाइक तो बनते हैं ना। चलो जी, now which of the following is not a function of thymus gland? Thymus gland जो आपके दिल के करीब है, जैसे आप मेरे दिल के करीब हैं जी, थाइमस जो है जन्म के समय तो काफी प्रोमिनेंट ग्लैंड होती है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है ना थाइमस श्रिंक करती जाती है। इसको रिसीडिंग एंडोक्राइन ग्लैंड भी कहते हैं जी। थाइमस को training school of T lymphocyte भी कहते हैं। यहां पे टी लिम्फोसाइट आके मैच्योर होते हैं। भाई लिम्फोसाइट जो है एक तरह के डब्ल्यूबीसी बनते तो बोन मैरो में ही है, चाहे बी हो चाहे टी हो। बोन मैरो में बनने के बाद टी लिम्फोसाइट आके थाइमस ग्लैंड में डेवलप होते हैं। Training school of T lymphocyte है, तो इसका काम ब्लड कैल्शियम लेवल से रिलेटेड नहीं है। <clears throat> ये वाला काम कैल्सीटोनिन हार्मोन करता है। थायरोकैल्सीटोनिन कैल्सीटोनिन हार्मोन को बनाती है thyroid gland, the largest endocrine gland जो यहां पे है गले में आपके, आयोडीन जिसे चाहिए अपना काम करने के लिए, ठीक है जी, थायरोकैल्सीटोनिन, राइट, टीसीटी जिसे कहते हैं, ठीक है जी। चलिए जी, कीप लर्निंग, कीप एंजॉइंग, पढ़ते रहिए, खुश रहिए, spread love, peace and positivity. Whatever kind of energy you give to the universe, the same energy will come back to you, right जी। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। डेली लाइव क्विजेस होते हैं यहाँ पे, बेहतरीन फैकल्टी मेंबर्स आपके साथ लाइव क्विज लेते हैं, वो भी जरूर अटेंड कीजिए, उसके प्रॉपर सॉल्यूशंस भी आपके साथ डिस्कस किए जाते हैं। मैं आपका अपना डॉक्टर sachin kapur आपसे विदा लेता हूं और मैं आपको बता दूं कल शाम को फिर से 6 बजे इसी चैनल पे same time same teacher class twelfth के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और बेहतर क्वेश्चंस। चलिए जी, नमस्कार, bye bye, God bless you all, wish you all a very bright and prosperous future, bye bye.